आपको बताने वाला हूँ कम्प्लीट रिव्यू अमेरिकन सूपर नेच्छल सीरीज दवेपायर डाइरीज के उपर आपको बताऊंगा अपना कम्प्लीट और ओनिस्ट ओपिन यनि शो को लेकर आप इस वीडियो को एंटर जरूर देखेगा लेकिन वीडियो को शुरूरात करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तो प्लीज फटा पट से जाकर इसे सब्सक्राइब कर दिए और बैला एकर को दबाना मत भूलिएगा तो आए शुरू करते हैं इस शो के कुल मिला कर टोटल आर्ट सीजन से जिसमें इन टोटल 171 एपिसोड है और दोस्तो हर एपिसोड की लंबाई करीब 42 मिनिट्स की है तो जाहिर सी बात है कि इस शो को आपको कम्पलीट करने में काफी टाइम लगने वाला है लेकिन मैं आपको यह पता दू कि यह शो की इतने लंबे होने के बावजुद भी यह शो आपको बिलकुल निडाश और बोर्ण नहीं करेगा और इस शो के एंड में आते आते आप मेरी तरह इस शो के फैन जरूर बन जाएंगे Vampire Diaries के शुरुआत होती है Mystic Falls में जहाँ पर एक जमाने पर Vampires हुआ करते थे और फिर स्टेफन और डेमन सेलवटोर के वापस वहाँ आ जाने पर Mystic Falls और Vampires आ जाते हैं स्टेफन और डेमन सेलवटोर दोनू एलिना गिलवट नाम के एक लड़की के लिए Mystic Falls आते हैं जो कि एक बहुत स्पेशल करेक्टर रहती है इस शो की जो आपको इस सीरीज में आगे मालुम चलने वाला है और मैं आपको यह बता दू कि यह पूरा शो इन तीनों केरेक्टर के उपर है रिवॉल्व करता रहता है दोस्तों इस शो के हम पॉजिटिव एस्पेक्स की बात करें तो इस शो में दिखाये गए सीन्स बहुत ज़़दा ऑथेंटिक और रियलिस्टिक लगते हैं और आपको यह शो को देखकर बहुत ही अच्छा लगने वाला है यह शो बिलकुल एक्शन से भरपूर है जो कि आपको बिलकुल भी बोर नहीं करेगा दोस्तो इस शो के हम दूसरी positive aspect की बात करें तो आपको इस शो में the original series के और भी बहुत सारे vampires के characters नजर आने वाले हैं जो कि इस शो को बहुत ज़़दा interesting और surprises से भर देते हैं साथी दोस्तो इन characters के वज़े से ही यह शो में thrill बरकरार रहता है दोस्तो स्टेफन, डेमन सेलवेटर और एलिना गिलबर्ट के अलावा आपको इस शो में और भी बहुत सारे characters नजर आने वाले हैं उन important characters की अगर हम बात करें तो आपको इसमें सबसे पहले Caroline Forbes, Bonnie Bennett, Matt Donovan, Elric Saltzman, Jeremy Gilbert और Tyler Lockwood नजर आने वाले हैं और इन सबका रोल इस शो में बहुत ज़ादा important है और यह रोल आपको यह series देखकर ही मालूम चलने वाला है दोस्तों conclude करते हुए मैं यही कहूंगा कि The Vampire Diaries Supernatural Shows में सबसे ज़ादा उपर आता है और IMDB भी इसकी rating 7.7 है जो की काफी अच्छी है दोस्तों अगर आपको थोड़ा ड्रामा और एक्शन से भरपूर शोस पसंद है तो The Vampire Diaries आपके लिए ही बना है अगर आपके लिए यह review helpful रहा हो तो इस वीडियो को आप like और share जरूर करना और दोस्तों साथ हमें comment section में लिख कर जरूर बताना कि आपको यह वीडियो और review कैसा लगा तो दोस्तों इसी के साथ हम जल्दी मिलते हैं अपने अगली वीडियो में